दोस्तों नमस्कार, 14 फरवरी की महत्वपूर्ण खबरों को देखेंगे। रियल मैड्रिड इस टीम ने अल हिलाल को हरा करके, जो अरब की टीम है अल हिलाल, इसको हरा करके पांचवां क्लब विश्व कप फुटबॉल जीत लिया। देखिए फुटबॉल विश्व कप जो फीफा होता है वो देशों के बीच कंट्रीज़ का होता है। अब कंट्रीज़ में कई क्लब हैं जो मैच खेलती हैं, तो रियल मैड्रिड इसने अल हिलाल को हरा करके पांचवां क्लब विश्व कप फुटबॉल जीत लिया, जो कि क्लब जो टीमें हैं उनके लिए आयोजित होता था। ये पांचवां विश्व कप था रियल मैड्रिड का, ये ध्यान रखिएगा। एंजेला मर्केल ये पूर्व जर्मन चांसलर थीं, 2005 से 2021 लंबे समय तक ये जर्मनी की चांसलर रहीं। इनको यूनेस्को पीस प्राइज, यूनेस्को शांति पुरस्कार प्रदान किया गया। किस लिए प्रदान किया गया? तो 2015-16 में 1.2 मिलियन से अधिक प्रवासियों को जर्मनी में प्रवेश की अनुमति देकर के इन्होंने ओपन डोर शरणार्थी नीति लागू की थी उसके लिए। 13 फरवरी ये याद रखेगा, ओपन डोर शरणार्थी नीति एंजेला मर्केल ने लागू की थी जर्मनी में। 13 फरवरी ये राष्ट्रीय महिला दिवस के रूप में मनाया जाता है भारत में। 13 फरवरी को क्यों? क्योंकि भारत की जो भारत कोकिला कहा कही जाती हैं सरोजनी नायडू, इनका जन्म 13 फरवरी अठारह को हैदराबाद में हुआ था। ये कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली भारतीय महिला थी। ध्यान रखिएगा, कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली महिला अगर पूछेगा तो एनी बेसेंट थी, लेकिन कांग्रेस की अध्यक्षता करने वाली पहली भारतीय महिला ये सरोजनी नायडू जी थी। 1925 में कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता इन्होंने की थी। ये भारत की पहली महिला राज्यपाल भी थी। ध्यान, अब आपसे मेरा कमेंट बॉक्स में प्रश्न रहेगा, लास्ट में उत्तर दूंगा कि पहली महिला राज्यपाल तो थी, लेकिन किस प्रदेश में थी, ये किस प्रदेश की राज्यपाल बनाई गई थी, ये आपको बताना है। The golden threshold, the bird of time, ये सभी इनकी प्रसिद्ध कविताएं या रचनाएं थीं। निकोस क्रिस्टोडोलाइट्स ये साइप्रस के नए राष्ट्रपति बने हैं। कौन? निकोस क्रिस्टोडोलाइट्स। कहाँ के शोधकर्ताओं ने एक अदृश्य गैलेक्सी की खोज की है? किस देश के शोधकर्ताओं ने? तो इटली के शोधकर्ताओं ने एक अदृश्य गैलेक्सी की खोज की है। नदी, ये फिजी का एक जिला है, ध्यान रखिएगा, जिसका नाम नदी है। बारहवां विश्व हिंदी सम्मेलन 15 से 17 फरवरी के बीच ये आयोजित हो रहा है। यहाँ पे इसकी theme Hindi traditional knowledge to artificial intelligence रखी गई है। बंगलुरु में प्रधानमंत्री के द्वारा चौदहवें एरो इंडिया 2023 जो समारोह है उसके आयोजन का उद्घाटन किया गया है। इसकी theme the runway to a billion opportunities रखी गई है। प्रधानमंत्री के द्वारा इसमें कहा गया कि रक्षा निर्यात देश का पाँच वर्षों में छह गुना बढ़ गया है। विश्व का सबसे बड़ा जो हथियार निर्यात आयातक देश है वो भारत है। इसके बावजूद जो उपलब्धि हमारी कि भारत वर्तमान में 75 देशों को रक्षा उपकरण का निर्यात कर रहा है, रक्षा उपकरण बेच रहा है। इस समारोह में 100 देशों के प्रतिनिधि मौजूद रहेंगे, भाग लेंगे। सल्फेट बियरिंग यूनिट, ये मंगल ग्रह पर स्थित एक स्थान है। सल्फेट बियरिंग यूनिट, नासा का क्यूरियोसिटी रोवर, इसने यहाँ पर प्राचीन झील के साक्ष्यों की खोज की है। तो क्यूरियोसिटी रोवर कहाँ पर गया है ये याद रखना है, मंगल पे मार्स में गया है। और ये सल्फेट बियरिंग यूनिट में प्राचीन झील के साक्ष्यों की खोज की है इसने। कटक जो कि उड़ीसा में स्थित है, जहाँ पर सुभाष चंद्र बोस, नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म हुआ था। यहाँ राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान भी स्थित है। इस संस्थान में दूसरी भारतीय चावल कांग्रेस का आयोजन हो रहा है, जिसका उद्घाटन राष्ट्रपति, जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं महामहिम द्रौपदी मुर्मू के द्वारा हुआ। तो आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।